एक इंटरटेनिंग फिल्म में क्या चाहिए होता है? एक्शन, ड्रामा, इमोशन, कहानी और अच्छे एक्टर। Bholaa में वो सब कुछ है जो कि एक मास फिल्म में चाहिए होता है और इसकी यही खूबी इसकी सारी खामी की भरपाई कर देता है। तो दोस्तों आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं Bholaa movie को, तो वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इसी तरह के वीडियोस पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट और फ्रेश कंटेंट मिलते रहे। तो फिल्म की कहानी शुरू होती है धमाकेदार एक्शन से, जहां एसीपी डायना कोकीन से लदे ट्रक का पीछा कर रही है। अपनी जाबाजी का परिचय देते हुए गोली खाने के बावजूद वह हजार करोड़ का कोकीन जब्त कर लेती है और जो सात लोग कोकीन से लदे इस ट्रक को लेकर जा रहे थे, डायना उन्हें भी गिरफ्तार कर लेती है। और पुलिस के लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट था, क्योंकि आज से पहले इतना ज्यादा कोकीन किसी ने भी नहीं जब्त किया था। और जब्त किए गए कोकीन को डायना लालगंज पुलिस थाने के खुफिया बंकर में छिपा देती है और उस बंकर के बारे में बहुत ही कम लोगों को मालूम है, क्योंकि ये ब्रिटिश का जमाने का जेल है। और जिन सात लोगों को डायना ने गिरफ्तार किए हैं उन्हें भी वो लालगंज पुलिस थाने में ही बंद करवा देती है। अब अगले सीन में लखनऊ के जेल का सीन दिखाया जाता है, जहां पर कि एक कैदी रिहा हो रहा था और उस कैदी का नाम है Bholaa. दरअसल Bholaa दस सालों के बाद जेल से रिहा हो रहा है। वैसे तो उसे उम्र कैद की सजा हुई थी, लेकिन अच्छे बर्ताव के कारण उसे जल्दी रिहा कर दिया जा रहा है। अब अगले सीन में हमें अश्वत्थामा उर्फ आंसू को दिखाया जाता है और जो एक हजार करोड़ का कोकीन जब्त हुआ है वो किसी और का नहीं बल्कि आंसू के लोगों का ही है। और ये बात जब आंसू को मालूम चलती है तो वो पूरी तरह से बौखला जाता है। आंसू ये बात अपने भाई निठारी को बताता है, जिसके बाद निठारी और आंसू अपने कोकीन के बारे में पता लगाना शुरू कर देते हैं। और निठारी और आंसू के पास गैंगस्टर की पूरी की पूरी फौज है, वो आराम से पूरे के पूरे शहर को तबाह कर सकते हैं। तब वो उन्हीं गैंगस्टर और अपने कुछ खबरियों की मदद से अपने कोकीन के बारे में पता लगाना शुरू कर देते हैं। और खबरी सिर्फ आंसू और निठारी के ही नहीं है, बल्कि एसीपी डायना का भी है। दरअसल रौनक नाम का एक अंडरकवर एजेंट निठारी और आंसू के साथ पिछले दो साल से काम कर रहा है और रौनक सारी इन्फॉर्मेशन डायना को बताता है। हालांकि आंसू के अपने गैंग के ऊपर शक है कि उनके बीच में कोई गद्दार है। जिसके बाद डायना अपने बॉस के पास जाती है, जहां पर डायना का बॉस उसे सलाह देता है कि जब तक अदालत माल की कस्टडी नहीं लेती है तब तक ये जानकारी गुप्त रहनी चाहिए। लेकिन वे दोनों इस बात से अनजान थे कि उन्हीं की फोर्स में मौजूद भेड़िया सारी जानकारी नशीले माल की तस्करी करने वाले माफिया गिरोह आंसू और निठारी को दे रहा है। उस पुलिस फोर्स के गद्दार को पुलिस फोर्स के बारे में सारी जानकारियां हैं और वो आंसू को ये सारी जानकारियां दे देता है और वो उससे डील करता है कि एक हजार करोड़ के कोकीन के बदले में वो उसे पचास करोड़ रुपए देगा और जिन ऑफिसरों ने कोकीन से लदे ट्रक को जब्त किया है वो उन्हें भी उनके हवाले करेगा। अब अगले सीन में लालगंज पुलिस थाना दिखाया जाता है, जहाँ पर पचपन साल का अंगद यादव नाम का एक पुलिस कांस्टेबल आता है। दरअसल अंगद यादव का ट्रांसफर हो चुका है और उसका ट्रांसफर लालगंज पुलिस थाने में ही हुआ है और आज उसकी ज्वाइनिंग है। और लालगंज पुलिस थाने में सिर्फ चार कांस्टेबल थे और साथ ही यहाँ पर चार स्टूडेंट भी थे जो कि रात को अपने दोस्त का जन्मदिन सेलिब्रेट कर रहे थे, वो भी लाउड स्पीकर के साथ। तो उन्हें अरेस्ट कर लिया जाता है। जिसके बाद लखनऊ के अनाथ आश्रम में हमें ज्योति नाम की एक छोटी सी लड़की को दिखाया जाता है। दरअसल आज उससे कहा गया है कि कल सुबह उससे कोई मिलने के लिए आएगा जो कि उसका एकदम खास है, लेकिन ज्योति का इस दुनिया में कोई भी नहीं है।
तो वो सोचती है कि आखिर उससे कौन मिलने के लिए आएगा। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि डायना के बॉस का आज आखिरी दिन था। दरअसल आज उनका रिटायरमेंट है, इसलिए वो सारे ऑफिसरों को शराब पिला रहे होते हैं, लेकिन डायना को छोड़कर सभी लोग यहाँ पर शराब पीते हैं। दरअसल डायना को कंधे पर गोली लगी हुई थी और उसने मेडिसिन वगैरह खाई हुई थी, इसलिए वो शराब नहीं पीती है। लेकिन यहाँ पर शराब पीते ही कुछ मिनटों में ही सारे ऑफिसर अचानक से बेहोश हो जाते हैं। डायना को अचानक से ये सब कुछ समझ नहीं आया कि आखिर ये क्या हुआ। धीरे से उसे समझ आता है कि शायद शराब पीने की वजह से उनका ये हाल हुआ है और शराब में जरूर किसी ने कुछ मिलाया है, क्योंकि उसने ही सिर्फ शराब नहीं पी थी। तो अब इन सारे पुलिस वालों को किसी भी हालत में हॉस्पिटल ले जाना था, लेकिन उसके कंधे में गोली लगी हुई थी, इसलिए वो तो ट्रक नहीं चला सकती थी। और डायना के अलावा यहाँ पर कुछ खाना बनाने वाले लोग थे और साथ ही रिहा हुआ एक कैदी भी था जिसका नाम Bholaa है। और जब डायना खाना बनाने वाले लोगों से पूछती है कि क्या उन्हें ट्रक चलाना आता है तो वो मना करते हैं। और यहाँ पर जब Bholaa से पूछा जाता है तो वो हाँ तो कहता है, लेकिन वो साथ ही उससे ये भी कहता है कि वो आज ही रहा हुआ है और वो अपनी बेटी से मिलने के लिए जा रहा है जिसे कि उसने कभी भी नहीं देखा है, और वो नहीं चाहता कि वो और किसी मुश्किल में पड़े। जिस पर कि डायना उससे कहती है कि तुम्हारी इस छोटी सी मुश्किल की वजह से 40 घर के बच्चे अनाथ हो सकते हैं और इन सारे ऑफिसर्स को 5 घंटे के अंदर हॉस्पिटल नहीं ले जा सके तो ये 40 के 40 ऑफिसर मारे जाएंगे। डायना की ये सारी बातें सुनने के बाद Bholaa डायना की बात मान जाता है, जिसके बाद सारे 40 ऑफिसरों को ट्रक के अंदर डाल दिया जाता है और खाना बनाने वाला करची नाम का आदमी उनकी मदद भी करता है। साथ ही वो सारे रूट जानता था, इसलिए उसे भी वो लोग अपने साथ ले जाने लगते हैं। यहाँ दूसरी तरफ आंसू प्लान बना रहा होता है कि वो 40 ऑफिसरों को किसी भी हालत में मारना है, क्योंकि आंसू की ही ये सारी प्लानिंग थी और उनकी शराब में उसी ने ही नशीले पदार्थ मिलवाए थे जो कि हमारे देश में पूरी तरह से बैन है। ये बात जब रौनक को मालूम चलती है तो वो तुरंत ही डायना मैडम के पास कॉल लगाता है और ये सारी बातें बताता है। रौनक डायना मैडम को बताता है कि जब आप लोग हॉस्पिटल जाएंगे तो आप हाईवे से नहीं जाइएगा, क्योंकि आंसू आपके ऊपर अटैक करवाने वाला है। लेकिन उसी ट्रक के अंदर 40 ऑफिसरों में एक ऑफिसर ऐसा भी था जिसने कि शराब नहीं पी थी, जो कि आंसू के साथ मिला हुआ है और वो अपनी लोकेशन आंसू के पास शेयर कर देता है। और लोकेशन मिलते ही आंसू तुरंत ही शहर के सारे गैंगस्टरों को बुला लेता है। वो उनके सामने ढेर सारा पैसा रखता है और उन सभी के सामने एक एग्रीमेंट के रूप में वीडियो बनवाता है। वो उनसे कहता है कि जो भी उन 40 लोगों को मारेगा उन्हें 40 करोड़ रुपए दिए जाएंगे और जो भी डायना मैडम को मारेगा उन्हें 5 करोड़ रुपए मिलेंगे। यहाँ दूसरी तरफ रौनक ने डायना मैडम को बता दिया था कि आंसू को लालगंज पुलिस थाने के बारे में पता चल गया है कि माल वहीं पर है, इसलिए यहाँ पर डायना मैडम तुरंत ही लालगंज पुलिस थाने में कॉल लगाती है और वहां के कांस्टेबल से कहती है कि अपने आजू बाजू के पुलिस स्टेशन की सारी पुलिस फोर्स को बुला लो और अपने पुलिस स्टेशन के सारे दरवाजे और खिड़कियां बंद कर लो। लेकिन ये सारी बातें सुनने के बाद वो पुलिस कांस्टेबल पूरी तरह से डर जाता है और वो अपने साथ के तीन कांस्टेबल के साथ इस पुलिस स्टेशन से रफू चक्कर हो जाता है। तो अब इस पुलिस स्टेशन में सिर्फ अंगद यादव और वो चार स्टूडेंट बचे हुए हैं। थोड़ी देर के बाद डायना मैडम फिर से कॉल लगाती है, लेकिन कॉल कोई भी नहीं उठा रहा था। थोड़ी देर के बाद अंगद यादव कॉल उठाता है और वो उन्हें बताता है कि इस पुलिस स्टेशन में कोई भी नहीं बचा है मेरे अलावा। और साथ ही अंगद यादव यहाँ पर डायना मैडम को सब कुछ बता देता है कि आज ही उसकी ज्वाइनिंग हो रही है, जिस पर कि डायना मैडम उससे कहती है कि उसकी अभी से ज्वाइनिंग हो चुकी है और वो उस पुलिस स्टेशन का इंचार्ज है, तो मैं तुरंत ही अभी के अभी सारे दरवाजे और खिड़कियां बंद करने हैं। यहाँ लखनऊ के अनाथ आश्रम में ज्योति को किसी तरह से अपने पिता का नंबर मिल जाता है, लेकिन उसे मालूम नहीं था कि ये आदमी कौन है। बस उसे मालूम था कि ये आदमी उसे मिलने के लिए आ रहा है और ये उसका नंबर है, इसलिए वो कॉल लगाती है और यहाँ पर Bholaa उससे बात करता है। लेकिन Bholaa जब उससे बात कर ही रहा होता है कि तभी अचानक से कुछ बाइकर्स यहाँ पर आते हैं और वो लोग Bholaa के ट्रक पर हमला कर देते हैं और उसके पूरे के पूरे ट्रक को आग लगा देते हैं। यहाँ पर वो कई सारे बाइकर्स थे जो कि उसके ट्रक का पीछा भी कर रहे थे, लेकिन तभी बहादुरी के साथ Bholaa बाहर आता है और उन बाइकर्स का सामना करता है। वो एक एक करके उन सारे बाइकर्स को मजा चखाना शुरू करता है और सभी को मार गिराता है, जिसके बाद वो लोग फिर से अपने सफर के लिए आगे बढ़ने लगते हैं। थोड़े आगे बढ़ने के बाद कुछ चैन से बंधे कुछ ट्रैक्टर्स उनके सामने आ जाते हैं और वो Bholaa के ट्रक को रोक लेते हैं। जैसे उसका ट्रक रुकता है तो Bholaa के ट्रक के पीछे एक नहीं बल्कि दो गैंग आमने सामने हो जाती है। दोनों गैंग चाह रही है कि वो चालीस लोग हमें मिले और डायना मैडम भी। तब दोनों गैंग समझौता करती है कि वो लोग बीस बीस लोगों को मारेंगे और सारा पैसा आपस में बांट लेंगे। लेकिन यहाँ पर थोड़े आगे बढ़ने के बाद उनका सामना होता है Bholaa से, और Bholaa उन्हें ऐसा मजा चखाता है कि वो लोग देखते रह जाते हैं, क्योंकि Bholaa उन्हें सिर्फ मार नहीं रहा था बल्कि Bholaa उन्हें जान से मार रहा था। और डायना मैडम भी Bholaa का साथ दे रही थी। जो भी ट्रक पर चढ़ने की कोशिश करता डायना मैडम उन्हें गोली मार देती। और यहाँ पर आंसू को मालूम चल गया था कि लालगंज पुलिस थाने में उनका माल है, इसलिए वो सारे गैंगस्टर को लेकर लालगंज पुलिस थाने में पहुंच जाते हैं, जहां पर कि वो चिल्ला चिल्ला कर कहते हैं कि उनके पास सिर्फ पाँच मिनट है और अगर पाँच मिनट के अंदर वो लोग बाहर नहीं आए तो वो इस पूरे के पूरे जेल को जला देंगे। तो जेल के बाहर जो भी हो रहा था अंगद यादव ये सारी बातें डायना मैडम को बताता है। डायना मैडम यहाँ पर उनसे कहती है कि जेल में ही उनके सात लोग बंद हैं, उनसे मेरी बात कराओ। और जब यहाँ पर डायना मैडम की बात उनसे कराई जाती है तो डायना मैडम उनसे कहती है कि उनका माल उनके पास नहीं है। वो लोग आंसू से कहते हैं कि हम तुम्हारे सात लोगों को छोड़ रहे हैं। आंसू तो यहाँ पर अपने माल के लिए आया था, लेकिन जब उसे मालूम चला कि उन सात लोगों में उसका बड़ा भाई भी है तो वो इस डील के लिए तुरंत ही मान जाता है। तब ये लोग लॉकअप का गेट और पुलिस स्टेशन का गेट दोनों ही खोलने लगते हैं, लेकिन आगे इन्हें थोड़ी देर के बाद मालूम चलता है कि उन सात लोगों में से एक आदमी दरअसल में आंसू का भाई है, जो कि एक बहुत बड़ा गैंगस्टर है, और अगर वो बाहर आ गया तो वो इन सभी लोगों को मार देगा।
इसलिए डायना मैडम तुरंत ही गेट बंद करने को कहती है और ये लोग ऐसा ही करते हैं। तब ये लोग जल्दी से लॉकअप का गेट और पुलिस स्टेशन का गेट बंद कर देते हैं। तब आंसू का भाई लॉकअप की खिड़की से बाहर चिल्लाने लगता है कि उनका पूरा का पूरा माल इसी जेल में है, लेकिन यहाँ पर आंसू ठीक से नहीं सुन पा रहा था, इसलिए वो खिड़की के पास आता है और यहाँ पर अंगद यादव भी कुछ नहीं कर पा रहा था, वो उसे बोलते हुए नहीं रोक पा रहा था। तब यहाँ के स्टूडेंट के दिमाग में एक आइडिया आता है और जो लाउड स्पीकर पुलिस वालों ने जब्त किए थे वो आंसू के भाई की लॉकअप के बाहर रख देता है और उन्हें जोर जोर से बजाने लगता है, जिससे कि आंसू के भाई की आवाज़ बाहर तक नहीं जाती है। और फिर थोड़ी देर के बाद आंसू किसी तरह से पेड़ के सहारे उस जेल के ऊपर चढ़ जाता है और किसी तरह से वो अंदर भी पहुंच जाता है, जहां पर वो अपने भाई से मिलता है। और यहाँ पर उसका भाई आंसू से कहता है कि हम इस पूरे के पूरे जेल को जला डालेंगे। आंसू भी यहाँ पर उनसे कहता है कि वो बस चाबी लेकर आ रहा है, जिसके बाद वो सभी को आज़ाद कर देगा। जिसके बाद वो उन सभी लोगों के पास जाता है और आंसू उनसे लड़ना शुरू कर देता है, लेकिन यहाँ पर वो सभी लोग किसी तरह से आंसू को बंदी बना लेते हैं। वो लोग उसके हाथ और पैर को बांध देते हैं और वहाँ Bholaa जंग जीत चुका था। वो लोग हॉस्पिटल तो नहीं पहुँच सकते थे क्योंकि उनके पास सिर्फ एक घंटा ही बाकी था, इसलिए वो लोग एक महाकाल की मूर्ति के पास बैठे हुए थे और यहीं पर डॉक्टर और एम्बुलेंस आने वाली थी, क्योंकि एक घंटे के अंदर उनका इलाज भी करना था, इसलिए वो लोग यहाँ पर बैठकर उनका इंतजार कर रहे थे। और यहीं पर Bholaa के साथ करची भी बैठा हुआ था और वो यहाँ पर Bholaa से उसकी पास्ट की स्टोरी पूछता है, जिस पर कि Bholaa उसे बताता है कि वो एक लड़की से बहुत प्यार करता था। Bholaa यहाँ पर करची को अपनी पूरी की पूरी लव स्टोरी सुनाता है और वो उससे कहता है कि एक आदमी के वजह से हम दोनों की जिंदगी बर्बाद हो गई। और जेल में उसे मालूम चला था कि उसकी जिंदगी तो चली गई, लेकिन उसने अपनी एक छोटी सी जिंदगी एक अनाथ आश्रम में छोड़ गई। और यहाँ लालगंज पुलिस थाने में चेतन अपनी एक दोस्त से बात कर रहा होता है, तभी अचानक से आंसू के लोग खिड़की से उसका गला दबाकर उसकी जान ले लेते हैं। और ये सब देखकर अंगद यादव का दिमाग पूरी तरह से खराब हो जाता है और वो यहाँ पर एक हथौड़े से आंसू की जान ले लेते हैं। यहाँ दूसरी तरफ एम्बुलेंस आ चुकी थी और वो सारे पुलिस वालों को यहाँ से ले जा लेती है, लेकिन थोड़ी ही देर के बाद यहाँ पर आंसू का भाई आ जाता है, वो भी ढेर सारे गैंगस्टरों के साथ। वो यहाँ पर आते ही Bholaa को बुरी तरह से मारना शुरू कर देते हैं, जिसके बाद वो यहाँ पर डायना मैडम को भी बुरी तरह से टॉर्चर कर रहे थे। थोड़ी देर के बाद यहाँ पर रौनक आ जाता है क्योंकि डायना मैडम का कॉल नहीं लग रहा था और उसे मालूम चल गया था कि वो लोग मूर्ति के पास है। यहाँ पर वो आ जाता है और रौनक के बारे में यहाँ पर आंसू के भाई को मालूम चल गया था कि वो गद्दार है। तब आंसू का भाई रौनक को बेरहमी से मार देता है और जब ये लोग डायना मैडम को यहाँ से लेकर जा ही रहे होते हैं कि तभी Bholaa जाग जाता है और वो यहाँ पर सभी लोगों को चुन चुन के मारना शुरू कर देता है। यहीं पर एक त्रिशूल भी था उस त्रिशूल की मदद से वो यहाँ पर सभी को मार डालता है। तो ये जंग जीतने के बाद Bholaa तुरंत ही लालगंज पुलिस थाने की तरफ निकल पड़ते हैं। यहाँ दूसरी तरफ जब यहाँ पर आंसू का भाई निठारी से मिला था तो आंसू ने उन्हें मोबाइल दे दिया था और उन्होंने सारे बड़े-बड़े गैंगस्टरों के पास कॉल लगा दिया था और ये कहा था कि उन्हें एक जेल को उड़ाना है और सभी को लालगंज पुलिस थाने बुला लिया था। यहाँ Bholaa, डायना मैडम और करछी लालगंज पुलिस थाने पहुंच चुके थे। डायना मैडम तुरंत ही उस बंकर में जाती है और उस खुफिया बंकर में वो एक हजार करोड़ के कोकीन को जलाकर राख कर देती है। और यहाँ दूसरी तरफ Bholaa तुरंत ही अंगद यादव और स्टूडेंट के पास जाता है। उन्हें वो सही सलामत उस जेल से बाहर निकलवाता है और उस खुफिया बंकर में उसे एक मशीन गन भी मिलती है और उस मशीन गन को चलाना वो जब शुरू करता है तो यहाँ पर वो जेल के बाहर तबाही मचाना शुरू कर देता है और शहर के सैकड़ों गैंगस्टरों की लाशें बिछा देता है। Bholaa इन सभी को मारने के बाद सबसे पहले वो अपनी बेटी से मिलने के लिए जाता है। उसकी बेटी का नाम ज्योति है। ज्योति यहाँ पर जब अपने पिता को देखती है तो वो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है, क्योंकि ज्योति ने आज से पहले अपने पिता को कभी भी नहीं देखा था। उसे तो मालूम भी नहीं था कि उसके पिता भी हैं। और फिल्म के लास्ट सीन में हमें एक बहुत बड़ी शिप को दिखाया जाता है जिसमें कि ढेर सारे विलन्स थे और यहीं पर हमें इनका बॉस दिखाया जाता है जिसका रोल प्ले किया है अभिषेक बच्चन ने। और अभिषेक बच्चन को बताया जाता है कि Bholaa अभी जिंदा है। तो दोस्तों, निर्देशक के रूप में अजय देवगन पहले ही सीन में धुआंधार एक्शन दृश्यों से फील का टोन सेट कर देते हैं। कहानी एक रात की है और काली अंधेरी रात में एक्शन की तीव्रता और ज्यादा महसूस होती है और फिल्म के एक्शन सारे के सारे फ्रेश है। फिल्म में पाँच सात मिनट का एक चेजिंग सीक्वेंस भी है जो रोंगटे खड़े कर देता है, मगर इमोशन के स्तर पर फिल्म उन्नीस साबित होती है। मूल फिल्म कैथी में एक्शन के साथ साथ इमोशन का भी खूबसूरत बैलेंस था। एक्शन से भरपूर फिल्मों में फाइट या मारधाड़ का तर्क मिलना मुश्किल है कि कैसे एक अकेला नायक एक साथ तीस चालीस लोगों का कचूमर निकालने में कामयाब रहता है, मगर Bholaa में उस एक्शन को जिस तरह से कोरियोग्राफ किया गया है वो सिनेमा लवर के लिए विजुअल ट्रीट साबित होता है। और Bholaa के फ्लैशबैक के ट्रीट के कुछ सवालों के जवाब बाकी रह जाते हैं, मगर एक रात की कहानी को कैमरे में दिखाने का काम फिल्म के सिनेमाटोग्राफर असीम बजाज ने बहुत ही चतुराई से किया है। कैमरा एंगल्स में भी उन्होंने कई एक्सपेरिमेंट किए हैं। कई क्लोजअप शॉट्स और एक्शन सीक्वेंस को स्क्रीन पर दिखाना ट्रीट जैसा साबित होता है। और अजय देवगन की फिल्म Bholaa तमिल फिल्म कैथी का रीमेक है। ऐसे में फिल्म की कहानी कैथी से काफी मिलती जुलती है, लेकिन पैन इंडिया ऑडियंस की पसंद को दिमाग में रखते हुए मेकर्स ने इस फिल्म में मनोरंजन का तड़का लगाते हुए कई बदलाव किए हैं। अजय देवगन ने फिल्म में शामिल एक्शंस को बिल्कुल नए अंदाज में पर्दे पर पेश किया है। आजकल फिल्मों में हॉलीवुड या साउथ से प्रेरित एक्शन सीन्स देखने को मिलते हैं, लेकिन अजय देवगन के डायरेक्ट और डिजाइन किए हुए एक्शन सीन्स बिल्कुल ओरिजिनल लगते हैं। और अजय देवगन कमाल है, ऐसा नहीं है कि वो हर सीन में अपनी हीरोगिरी ही दिखाते हैं, जहां उन्हें अंडर प्ले करना होता है वो करते हैं और यही उनकी खूबी है। अपनी बेटी से बात करते हुए जो इमोशन उनके चेहरे पर आते हैं वो आपकी आंखों में आंसू ले आते हैं। एक्शन सीन्स में वो इतने गजब के लगे हैं कि आप तालियां बजा उठेंगे। तब्बू इस फिल्म की जान है। पुलिस अफसर के किरदार में तब्बू इतनी फिट लगती है कि लगता ही नहीं कि ये एक्टर है, बल्कि पुलिस ऑफिसर ही लगती है। और फिल्म पहले ही सीन में आपको बांध लेती है। और फिल्म हीरो अजय देवगन से नहीं बल्कि तब्बू से शुरू होती है। शायद यही अजय देवगन की खासियत है कि उन्होंने हीरो होने के बावजूद हीरो वाली एंट्री हीरोइन को दी और हर सीन में जबरदस्ती की हीरोगिरी नहीं दिखाई। एक सीन है जहां अजय देवगन अपनी बेटी से फोन पर बात करते हैं और वो बात नहीं हो पाती। ये सीन आपको आंखें नम कर देती है। फिल्म में कई जगह सीटियां, तालियां वाले मोमेंट्स आते हैं और सेकंड हाफ में भी फिल्म अच्छी पेस से आगे बढ़ती है। गाने फिल्म की कहानी को आगे ले जाते हैं और बोर नहीं करते हैं। एक्शन जबरदस्त है, कई सीन आपको हैरान कर देते हैं। ये एक ऐसा मसाला है जहां दर्शक खूब इंजॉय करेंगे। और फिल्म को अजय देवगन ने खुद डायरेक्ट किया है और इसके लिए अजय की तारीफ करनी होगी। वो जितने अच्छे एक्टर है उतने ही अच्छे डायरेक्टर भी साबित हो रहे हैं। कहाँ किससे कितना काम करवाना है और कहाँ खुद को कितना फुटेज देना है, ये अजय बखूबी जानते हैं। ऐसा नहीं है कि खुद ही डायरेक्टर हैं, खुद हीरो हैं तो हर सीन में खुद को फिट कर दिया जाए, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अजय ने चुन चुन कर अच्छे एक्टर भी कास्ट किए हैं। तब्बू का किरदार तो कई बार उन पर भी भारी पड़ जाता है, लेकिन यहाँ लगता है कि अजय ने एक्टर की बजाय डायरेक्टर होने का फर्ज ज़्यादा अच्छे से निभाया है। इसके लिए उन्हें फुल मार्क्स मिलेंगे। और फिल्म में एक्टिंग के साथ साथ डायरेक्शन की जिम्मेदारी भी अजय देवगन ने संभाली है। ऐसे वक्त में जहां लोगों का वर्ल्ड सिनेमा के प्रति एक्सपीरियंस बढ़ा है, वहां साउथ की मशहूर फिल्म कैथी की रीमेक कर लोगों के बीच उसे रेलिवेंट बनाए रखना अजय के लिए बेशक चुनौती भरा रहा होगा। फिल्म में एंटरटेनमेंट का हर वो डोज है जिसकी ख्वाहिश एक सिनेमा लवर को होती है। हालांकि कौन सा डोज किस मात्रा में देना है, इसके बैलेंस में अजय की चूक नजर आती है। नतीजन फिल्म इमोशन से हटकर एक एक्शन ड्रामा तक सीमित होकर रह जाती है। फिल्म में एक्शन सीक्वेंस की अतिरिक्त से भी अतिरिक्त भरमार है। वहीं कैथी फिल्म की खासियत यह थी कि वो इमोशनली अपने दर्शकों को कनेक्ट करके रखती है। एक अकेले Bholaa का सौ से भी ज़्यादा गुंडों से भिड़ना थोड़ा लॉजिक से परे लगता है, लेकिन तर्क यह भी है कि अगर यही काम साउथ की फिल्मों में हो तो सीटियों और तालियों बजने लगती हैं। वहीं हम bollywood फिल्मों को लेकर थोड़े ज़्यादा क्रिटिक हो जाते हैं। और अजय देवगन अपनी फिल्मों में कैमरा एंगल के साथ बहुत खेल करते हैं। यहाँ भी उन्होंने ऐसा ही किया है। आप सोचेंगे ऐसे भी कैमरा एंगल हो सकते हैं। सोचिए जिन्होंने एक जगह कैमरे को दाईं ओर टेढ़ा नहीं किया बल्कि पूरा 90 डिग्री फ्लिप ही कर दिया है। एक जगह ट्रक की स्टीयरिंग के नीचे कैमरा लगाना और ऑब्जेक्ट को फॉलो करवाना वाकई काबिले तारीफ है। और अजय देवगन ने सिर्फ एक्शन फ्रंट पर ही नहीं बल्कि नॉर्मल एक्टिंग में भी बढ़िया काम किया है। एक इमोशन सीन है, वहाँ उनका किरदार Bholaa अपनी बेटी से मिलने जा रहा होता है। उससे पहले उनके चेहरे पर झिझक रहती है, प्रेम भी है और नर्वसनेस भी। उनके पास वहाँ लाउड होने का ऑप्शन था, पर वो अंडरटोन रहकर ही कमाल दिखते हैं। तब्बू के लिए आईपीएस डायना का किरदार बहुत आसान रहा होगा, क्योंकि वो ठीक ऐसे ही किरदार दृश्यम और कुत्ते में भी निभा चुकी है।
एक नंबर काम है। तो निष्कर्ष ये निकलता है कि Bholaa एक एक्शन फिल्म है और कैथी भी एक एक्शन फिल्म है, लेकिन Bholaa में आपको जबरदस्त एक्शन सीक्वेंस देखने को मिलते हैं। अच्छी बात यह है कि इन एक्शन सीन्स को कैथी के साथ कॉपी नहीं किया है, बल्कि एकदम फ्रेश एक्शन है। दिक्कत यह है कि कुछ समय बाद Bholaa का एक्शन फिजिक्स के सिद्धांतों के विपरीत हो जाता है, तब फिल्म देख रही पब्लिक की हंसी छूट जाती है। लेकिन सबसे ज़्यादा मज़ा तब आता है जब अजय देवगन दुश्मनों को चेज कर रहे होते हैं और लगातार पाँच मिनट सिर्फ मारधाड़, उठापटक, हवा में लातें चल रही होती है। इसके बाद जब अजय देवगन त्रिशूल उठाकर गुंडों से लड़ते हैं तो वो मूवमेंट रोंगटे खड़े कर देने वाला होता है। तो दोस्तों, फिल्म में Bholaa पार्ट टू के आने की तरफ इशारा किया गया है। फिल्म के लास्ट में पब्लिक को इसका क्लू मिलता है, जिसे जानने के बाद लोगों में एक्साइटमेंट आ जाती है। और इसी के साथ ये एक्सप्लेनेशन यहीं पर खत्म होता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इसी तरह की वीडियोस पाने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट और फ्रेश कंटेंट मिलते रहे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।